महाँस्वेम रोजगार पंजिकरन, महराष्ट, ऑनलाईन आवेदन महराष्ट सरकार ने इस पोर्टल को launch किया इस ऑनलाईन पोर्टल की सुईधा महराष्ट के बेरोजगार लोगों को दिये जाएंगे जो रोजगार की तलास कर रहे हैं और राज के सिक्षित बेरोजगार जो है जो लोग इस महास्वयाम ओनलाइन पोर्टल पर जाकर अपना ओनलाइन पंजिकरम कर सकते हैं और इस पोर्टल पर विभिन संस्थानों द्वारा जारी की गए नौकरी की सुचनाओं को असानी से युवां तक पहुचाया जाएगा तो जो भी संस्थान अगर नौकरी के लिए कोई ओफर निकालते हैं या तो इस पोर्टल के जरिए आपको इन्फोर्मेशन मिलते रहेगा महास्वयाम रोजगर पंजीक घरन की लाव की क्या क्या लाव है पहला है इस ऑनलाइन पोर्टल का लावराज्य की पिरोजगार युवां तो प्रदान के जाएग जो बेरोजगार युभा है वो लोको दूसरा है पोर्टल का परिक्ष्यन संस्थान भी अपना रेजिस्टेशन करवा सकते हैं जो संस्थान है जो इंसिट्यूट सब है वो सब भी इसका रेजिस्टेशन करवा सकते हैं और अपना वे संस्थान का विग्यापन यहां दे सकते हैं विग्यापन कर सकते हैं इसी के साथ वे यहां ट्रेनिंग के लिए रेजिस्टेशन करवा क का registration fees भी यहां से प्राप्त कर सकते हैं, registration fees भी मिल सकते हैं, इस portal की त्वारा राज में भी इस तरह का causal परिक्षन, नौकरी की वेकेंसी और विकास से संबंदी जानकारी एक अस्थान पर असानी से मिल सकता है, तो जितने भी information है आपको इस portal के थरू मिल सकता है, यहां पर महर लाश्ट के student अपना registration करके किसी भी प्रकार की नौकरी से संबंदी जानकारी, causal विकास ट्रेनिंग के जानकारी और रोजगार मेला के जानकारियादी से ले सकते हैं, इसके अलावा वो यहां से नौकरी के लिए अपना registration भी कर सकते हैं, महा स्वेम रोजगार पंजी करन के दस्तावेज, इसके क्या के दस्तावेज लगेंगे, अधारकार, सैक्षित योग्यता का प्रमान पत्र, acquired school certificate, निवास प्रमान पत्र, mobile number, passport size photograph, माता पिता का राज में नौकरी का प्रमान, MLA या फिर संसत द्वारा जारी प्रमान पत्र, नगर परिसद या सरपंच के द्व कारी या स्कूल प्रमुक द्वारा प्रदान किया हुआ पत्र, तो आपको इसमें registration करने के लिए, इसका official website में आजाना होगा, www.mahaswam.gov.in, इसका official ने के बाद, आपका ऐसा homepage खुल जागा, homepage खुलने के बाद, आपको employment यहां लिखा हो दिखा, इसमें आपको click करने के जो यहां लिखा हो है, इसमें अपको 45 कलिक करने के बाद, आपको यहां पे new जॉब कुपर रईस्टेशन फूल गया है, तो यहां मिधिल नेम नेम और वरषर के ब हिसाप से लिखा हो है, अधार कार्ड में लिखा हुआ, तो यहां पर टिकमार के बर दएना है, मिदिल न अधार इडी देना है उसके बाद मोगाईल लंबर और इस कैप्चा कोड को यहां भर के next पे क्लिक कर देना है उसके क्लिक करने के बाद आपको यहां पर OTP आएगा तो OTP आपको यहां पर भर लेना है और confirm पर आपको क्लिक कर देना है पर क्लिक करने के बाद आपका यहां पर अधाक का details खुल देयागा details खुलने के बाद आपको नीचे के तरह आना है जहां पर आपको gender select कर लेना है country, state, district, तालुका, city में रहते हैं, village में रहते हैं mother tongue कि आपको यहां select करना है आपको यहां address भर के create account पे click कर देना है इस पे click करने के बाद आपका next page जो खुलेगा इसमें job seekers login page कुलेगा तो आप जो registration की हैं आपको successful हो गया है तो उसमें आपको registration ID मिलेगा तो उस ID को आपको यहां भर लेना है और आप जो password बना है उसको यहां भरना है login पे आपको click कर देना है login पे click करने के बाद आपका homepage खुलेगा जिसमें आपका profile आएगा तो आप जो registration की है तो उसका profile आएगा उसको आपको download कर लेना है और download करके रख लेना है